Hello everyone, this is Mohan and you are watching online prep. तो फाइनली आप सभी स्टूडेंट्स की डिमांड पे आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे BHU BEd entrance के अपडेटेड सिलेबस और paper pattern के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग, मैं एक बार क्विक प्रीव्यू दिखा दूं कि जो भी स्टूडेंट्स बीएचयू से बीएड करना चाहते हैं इस वीडियो को एंड तक देखेंगे, क्योंकि हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप सभी लोग टाइटल में देख सकते हैं, CUET BHU BEd syllabus PGQP seven four. आप सभी लोगों को बता दें कि जो BHU BEd का एंट्रेंस है वो भी सीयूईटी के ही थ्रू होता है, लेकिन इसका कोड और paper pattern थोड़ा सा डिफरेंट है। और PGQP01 जो है उसके भी जो एक और बीएड है सीयूईटी के थ्रू ही होता है, उसके भी सिलेबस और paper pattern के बारे में मैंने ऑलरेडी बताया है, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन भी आपको चैनल पे मिल जाएगा, जिसे आप देखकर अपनी प्रिपरेशन कर पाएंगे। और मैं आपको आगे भी बताऊंगा कि कैसे आप हमारे कोर्स से जुड़कर भी प्रिपरेशन कर पाएंगे, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहले हम लोग बात कर लेते हैं BHU BEd के एलिजिबिलिटी यानी योग्यता के बारे में। तो वो योग्यता है ग्रेजुएशन, और ग्रेजुएशन में आप अपेयरिंग में भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर मैं फाइनल ईयर में हूं तो क्या अप्लाई कर सकता हूं? तो हाँ, आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपके ग्रेजुएशन में 50% होने चाहिए। जो लोग अपेयरिंग में हैं तो जब वो काउंसलिंग कराएंगे तब तक उनके रिजल्ट आ जाने चाहिए और मिनिमम आपके 50% होने चाहिए। लेकिन अगर आप में से जिस स्टूडेंट ने बीटेक किया होगा उनमें ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बढ़ के 55% हो जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर जिनके ग्रेजुएशन में 50% नहीं है तो उनके पीजी में 50% होना चाहिए, ये आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं स्ट्रीम या ग्रुप के बारे में। तो आपको बता दें BHU BEd जो है वो चार स्ट्रीम में बीएड कराता है। पहला है लैंग्वेज, दूसरा सोशल साइंसेज या ह्यूमैनिटीज, तीसरा जो है साइंस और चौथा है मैथमेटिक्स। ये डिसाइड कैसे होता है? ये आपके सब्जेक्ट यानी ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है। अगर आपके ग्रेजुएशन में हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू जैसे लैंग्वेज सब्जेक्ट्स हैं तब आप लैंग्वेज से अप्लाई कर पाएंगे या बीएड कर पाएंगे। अगर आपके ग्रेजुएशन में जैसे हिस्ट्री हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, उसके बाद आप ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, साइकोलॉजी, सोशोलॉजी जैसे सब्जेक्ट हैं, तब आप सोशल साइंसेज के थ्रू अप्लाई कर पाएंगे। साइंस का मतलब हो जाएगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी जैसे सब्जेक्ट है, तब आप साइंस के लिए एलिजिबल हैं। और मैथमेटिक्स में जिनके ग्रेजुएशन में मैथमेटिक्स या स्टैटिस्टिक्स है वो, या कंप्यूटर साइंस है, वो मैथमेटिक्स स्ट्रीम से अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन एक चीज़ आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, हालांकि बहुत से स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है, you have to choose only one stream. जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको ये चारों स्ट्रीम के ऑप्शन शो होंगे और आपको टिक करना होगा, तो आप सिर्फ और सिर्फ किसी एक से ही अप्लाई कर पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी के ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट लैंग्वेज भी है और एक सोशल साइंस भी है, मतलब वो दोनों के लिए एलिजिबल है स्टार्टिंग के। जैसे लैंग्वेज स्ट्रीम में भी अप्लाई कर सकता है, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल उसके ग्रेजुएशन में इंग्लिश और हिस्ट्री है, तो वो लैंग्वेज के लिए भी अप्लाई कर सकता है और सोशल साइंसेज के लिए, बट आपको इनमें से किसी एक स्ट्रीम को ही चूज करना होगा। ये बात आप सभी लोग ध्यान में रखिएगा। paper pattern की बात की जाए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि जो आपका एग्जाम का paper pattern है वो आपको दो पार्ट में डिवाइड है। इसको सेक्शन ए कह लीजिए या पार्ट ए कह लीजिए, और इसमें आपके 25 क्वेश्चन मतलब 25 क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अब उनमें क्या-क्या पूछा जाता है उसको हम लोग अभी देखेंगे। और ये 100 मार्क्स का होता है जो सेक्शन ए है या पार्ट ए है। पार्ट बी जो होता है वो आपका 75 क्वेश्चन का होता है जो कि स्कोरिंग भी है, ये 300 मार्क्स का होता है। इस तरीके से जो आपका एग्जाम होगा उसमें टोटल 100 क्वेश्चन होंगे और जो फुल मार्क्स होगा वो 400 का होगा। ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप सभी लोग स्क्रीनशॉट इसकी ले लें और इसको नोट भी कर लें। ड्यूरेशन की बात की जाए तो आपका एग्जाम जो होगा वो 2 घंटे का होता है, 120 मिनट का होता है। ईच क्वेश्चन, जैसा कि आप सभी लोग देख पाएंगे कि एक क्वेश्चन जो होगा वो आपके 4 मार्क्स का होगा। नेगेटिव मार्किंग भी है, एक मार्क्स की अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे, 1 मार्क्स। Question paper जो है वो बाइलिंगुअल होगा, हिंदी और इंग्लिश में होगा। और ये जो लैंग्वेज है वो आपको फॉर्म फिल करते समय ही चूज करना होगा कि आप हिंदी में करना चाहते हैं पेपर को या इंग्लिश में, तो उसका भी आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। ये तो बात हो गई paper pattern की। अब हम लोग सिलेबस की बात करते हैं। तो सबसे पहले पार्ट ए जो है वो सभी स्ट्रीम के लिए कॉमन है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि 4 स्ट्रीम है बीएचयू में, तो इसका जो पार्ट ए है ये सबका कॉमन होता है, ये आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। और इस पार्ट ए में फिर क्या पूछा जाता है, जैसे मैंने यहाँ पे आपको बताया जिसमें 25 क्वेश्चन है, उसमें आपके लैंग्वेज का सेक्शन होगा, जीके जीएस और करंट अफेयर, जनरल अवेयरनेस का। थर्ड जो सेक्शन होता है वो रीजनिंग और फोर्थ जो होता है वो मैथ्स या मैथमेटिक्स का होता है। इसमें आप सभी लोग ध्यान रखेंगे कि जो लैंग्वेज का पोर्शन होगा ये आपको फॉर्म फिल करते समय ही चूज करना होता है कि आप हिंदी लैंग्वेज करना चाहते हैं या इंग्लिश, तो वही सिर्फ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो हिंदी इसमें ग्रामर जैसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, अनसीन पैसेजेस जैसे क्वेश्चन मिलेंगे और ये टोटल 10 क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर मैंने सॉल्व कराया, उसको आप लोग देख लेंगे तो ये डाउट आपका और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। करंट अफेयर और जीके जीएस से आपके 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रीजनिंग से भी 5 क्वेश्चन मिलते हैं और मैथ्स से भी सिंपल आपको क्वेश्चन 5 इससे भी पूछे जाते हैं। और इनका जो लेवल होता है वो 10th क्लास तक रीजनिंग और मैथमेटिक्स का लेवल आपको देखने को मिलेगा, तो इसमें आप परेशान नहीं होंगे। ये थी, ये था सिलेबस जो है ये पार्ट ए का था।
अब हम लोग पार्ट बी की बात करते हैं, जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे लैंग्वेज ग्रुप की। तो लैंग्वेज ग्रुप में ये आपको मैं बता दूं कि जब आप पार्ट ए दे लेंगे सभी लोगों के लिए कॉमन होगा। पार्ट बी जो जो आप स्ट्रीम चूज किए होंगे वही उनके पैटर्न को देखेंगे। अब आप डिसाइड कर लें कि आपको जिस एग्जाम में जो ग्रुप चूज करना है उसके सिलेबस को ध्यान से समझें। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट पोर्शन है वो टीचिंग एप्टीट्यूड का है। आप सभी लोगों के सेक्शन में जो चारों स्ट्रीम है सब में टीचिंग एप्टीट्यूड पूछा जाता है, इसलिए मैंने इसको कॉमन में हाईलाइट येलो कलर से करा दिया है। उसके बाद आपको इसमें मिलते हैं जो स्टूडेंट्स लैंग्वेज से अप्लाई करेंगे उनको हिंदी के 25, अप्रॉक्स 25, क्योंकि इसमें थोड़ा सा 20 टू 25 में डिफर होता रहता है। इंग्लिश के क्वेश्चन 20 टू 25 मिलेंगे और संस्कृत के भी 20 टू 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। और ये तीनों जो लैंग्वेज का सेक्शन है ये मैंडेटरी होता है, क्योंकि आपके इस सेक्शन से 75 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं सोशल साइंसेस की या ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम की। अब पार्ट बी में उनके जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो देख पाएंगे, टीचिंग एप्टीट्यूड से पूछे जाएंगे। इस बार 11 क्वेश्चन पूछे, मतलब 2022 में 11 क्वेश्चन पूछे गए थे और आप इसको मान लीजिए कि 11 से 12, 12 से 15 भी पूछे जा सकते हैं। फिर हिस्ट्री से पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ज्योग्राफी से, पॉलिटिकल साइंस से, इकोनॉमिक्स से, कॉमर्स से और होम साइंस से। लेवल जो होगा वो होगा इलेवन ट्वेल्थ का, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद बात आती है साइंस स्ट्रीम की। तो साइंस स्ट्रीम में भी सेम है, आपको टीचिंग एप्टीट्यूड से 10 से 12 क्वेश्चन मिलेंगे। फिर बॉटनी से 10 क्वेश्चन, जूलॉजी से, केमिस्ट्री से, फिजिक्स से, कंप्यूटर साइंस से और होम साइंस से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। और ये सारे सेक्शन जो हैं, सारे पोर्शन जो हैं वो मैंडेटरी हैं, इसमें कुछ भी ऑप्शनल आपको नहीं मिलेगा। मैथमेटिक्स की बात की जाए तो आपको 10 क्वेश्चन सेम टीचिंग एप्टीट्यूड से, फिर मैथ से आपके 25 क्वेश्चन बनते हैं, स्टैटिस्टिक्स से 20 क्वेश्चन और कंप्यूटर साइंस यानी सीएस से भी आपके 20 क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अब ये टोटल जो होता है वो डेटा या टोटल क्वेश्चन 75 ही पूछे जाएंगे। लेबल जो होगा उसको आप सभी लोग याद रखें, level of question class eleventh और ट्वेल्थ का लेवल आप सभी लोगों को देखने को मिलेगा। आप प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन भी देख सकते हैं हमारे चैनल पे, और लैंग्वेज और सोशल साइंसेस की क्लासेस भी प्रोवाइड की जा रही हैं। तो आप इस दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे जुड़कर आप प्रिपरेशन भी कर सकते हैं, इस पे व्हाट्सअप करके आप डेमो क्लासेस भी देख सकते हैं। तो ये थी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को BHU BEd के जो अपडेटेड paper pattern और सिलेबस के बारे में। अगर फिर भी आपको कहीं ऐसा कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैंने कोशिश की है कि आप सभी लोगों को डिटेल में सारी चीज़ें कवर करा दें और कहीं किसी भी तरीके का कोई कंफ्यूजन ना हो। तो फिर भी अगर फिर भी मैं फिर से बता देता हूं, कोई भी कंफ्यूजन हो आप पूछ सकते हैं, आप हमारे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगले क्लास में हम लोग अगर आप किसी और टॉपिक और किसी और, अ, पेपर का एंट्रेंस सिलेबस या paper pattern जानना चाहते हैं तो कमेंट करें, हम लोग उस पर as soon as possible video बनाने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.